Good evening class, welcome to AD Smart Classes. I am your mentor Swati Tripathi. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। चलिए फिर अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं बिना वक्त को ज़ाया किए। तो हमने अपनी प्रीवियस क्लास में क्या पढ़ा था? प्रीवियस क्लास में हमने पढ़ा था आपका Modals के बारे में, जिसमें हमने कैन, कुड, शुड और विल, शैल को कंप्लीट कर लिया था। एक बार इसका रिकॉल कर लेते हैं कि ये होते क्या हैं, उसके बाद हम अपनी नेक्स्ट क्लास को देखते हैं। तो कैन क्या होता है आपका? कैन जो होता है वो आपकी बेसिकली एबिलिटी को दर्शाता है, जो आपकी कैपेसिटी होती है कि आप काम कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो। जैसे कि I can do this work, जैसे होता है ना कई बार आपको मना किया जाता है कि नहीं आप ये काम मत करो, तो आप बताते हो हाँ ये काम मैं कर सकता हूँ। सेम इसी का पास्ट होता है कुड। क्या होता है? सेम इसी का पास्ट कुड। उसमें क्या होता है कि पहला तो ये इनडायरेक्ट हो जाता है, जैसे आपको डायरेक्ट में डायरेक्ट सेंटेंस में दिया गया है कैन, तो आप इसका इनडायरेक्ट जब फॉर्म में चेंज करोगे तो भी कुड हो जाएगा। दूसरा होता है इसकी पास्ट जो एक्टिविटीज़ होती है, पास्ट में आपकी अगर कैपेसिटी की बात होती है तो वो कुड हो जाता है। फिर नेक्स्ट है आपका विल, शैल। ये मोस्टली किस लिए यूज़ होता है? ये आपके फ्यूचर की एक्टिविटीज़ के लिए होता है। बट अगर आप डिटर्मिनेट हो किसी चीज़ को लेके या फिर किसी को वार्निंग दे रहे हो तो हम आई के साथ क्या यूज़ करते हैं? आई और वी के साथ हम यूज़ करते हैं शैल। तब हम विल का यूज़ नहीं करेंगे जब आप किसी चीज़ को लेकर डिटरमाइंड हो। नेक्स्ट आपका था शुड। शुड क्या होता है? शुड मीन्स होता है किसी को एडवाइस देना, बहुत माइल्ड एडवाइस कि आपको पानी पीना चाहिए, बट उसमें बहुत ज़्यादा कंपल्शन जैसा कुछ भी नहीं होता है, उसको बोलते हैं शुड। मे क्या होता है आपका? मे जो होता है पोलाइट, अगर आप किसी से रिक्वेस्ट करते हो may I come in ma'am, इस टाइप से। और इसका पास्ट क्या हो जाता है? Might. Past means past activity भी हो सकती है और इनडायरेक्ट फॉर्म भी। इनडायरेक्ट में मोस्टली हम जब डायरेक्ट इनडायरेक्ट में इनडायरेक्ट बनाते हैं तो उसमें क्या यूज़ करते हैं? कैन की जगह कैन का कुड हो जाएगा, विल का वुड हो जाएगा, शैल का शुड और मे का माइट। ठीक है, तो फिर हम अपनी क्लास आज की स्टार्ट करते हैं। होप आपको समझ में आया होगा। तो हमारी आज की क्लास का दूसरा वर्ड है मॉडल की दूसरी क्लास। पहला सेंटेंस है आपका वुड से रिलेट करता है। वुड क्या होता है? वुड भी आपका क्या होता है? इनडायरेक्ट। इनडायरेक्ट किस में बनता है? विल का इनडायरेक्ट क्या बनेगा? वुड। जैसे आपको सेंटेंस दिया है आई विल, और यहाँ पे भी आपका आई सेट टू करके कुछ सेंटेंस दिया है। स्टार्टिंग में जो आपका सब्जेक्ट है वो भी आई है, तो आई किसमें चेंज होगा? आई में चेंज होगा। और विल किसमें चेंज हो जाएगा आपका? वुड में चेंज हो जाएगा। विल किसमें चेंज हो जाएगा? वुड में चेंज हो जाएगा। आज क्या इशू आ रहा है?
ठीक है? तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? इनडायरेक्ट स्पीच, डायरेक्ट इनडायरेक्ट का direct indirect form. Polite request, किसी तरह पोलाइट फॉर्म में कुछ पूछते हो, स्पेशली इंटेरोगेटिव फॉर्म में पूछते हो, would you like to have some coffee, क्या आप कॉफ़ी पीना पसंद करोगे? पास्ट हैबिट, जो आपकी पास्ट में हैबिट है और वो अभी भी हैं, जैसे मैं बचपन में फ्री टाइम में कार्टून देखता था और अभी भी देखता हूँ, तो वो ऐसी हैबिट जो अभी भी कंटिन्यू होने के चांसेस होते हैं, उसको उसमें क्या यूज़ करेंगे? वुड। पॉसिबिलिटी, जैसे वो यहाँ पर आया होगा, इस टाइप की, मतलब हमें श्योरिटी नहीं है उसकी, उसको बोलते हैं उसमें भी वुड यूज़ करेंगे। विश, किसी को कुछ विश करनी है, विश मांगनी है, उस टाइप से रिक्वेस्ट करनी है, आपकी चॉइस है ना, आप चीनी लेंगे, कितनी चम्मच चीनी लेना पसंद करेंगे, या आप चाय पीना पसंद करोगे और coffee, would you like to tea या और coffee, would you prefer tea to coffee. Prefer वाला भी आपका सेंटेंस एग्जाम में दिया जाता है एरर के बेस पे, प्रेफर के साथ हम टू का यूज़ करते हैं। ये हम अपनी एडजेक्टिव के क्लास में कंप्लीट करेंगे कि किसके आगे हमें टू का यूज़ करना और किसके आगे देन का। जैसे बेटर के साथ हम देन यूज़ करते हैं, प्रेफर के आगे टू यूज़ करते हैं, इन्फीरियर सीनियर के आगे हम टू यूज़ करते हैं। तो ऐसे कौन से वर्ड हैं, कैसे डिसाइड करेंगे कि किसके आगे हमें टू यूज़ करना है, किसके आगे हमको देन यूज़ करना है, ये हम अपनी पिछली क्ला-, नेक्स्ट क्लास में एडजेक्टिव की क्लास में देखते हैं। सेंटेंस कैसे कैसे सेंटेंस, कंडीशनल सेंटेंस, लाइकिंग, किस कोई भी चीज़ आपको पसंद है नहीं पसंद उसके बेस पर। पहला सेंटेंस देखते हैं, आपका एग्जाम्पल है ही सेड दैट. जैसे ही आपने दैट देखा तो आप क्या समझ जाओगे, ये क्या हो जाएगा आपका डायरेक्ट इनडायरेक्ट। डायरेक्ट इनडायरेक्ट में क्या होता है आपका, ट्वेल्थ क्लास ही आपने याद कर लिया होगा कि कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटा के दैट लगता है, तो दैट लगा यानी ये सेंटेंस किस में आपका इनडायरेक्ट में, तो क्या हो जाएगा, विल किस में चेंज हो गया आपका वुड में। वुड क्या है, इनडायरेक्ट स्पीच हो गया। He would not sign the agreement, वो एग्रीमेंट को साइन नहीं करेगा। आई वुड रादर, ये आपका जो रादर है इसको भी हम एक नेक्स्ट क्लास में समझा देंगे। I would rather, I had better, ये इस टाइप के सेंटेंस को कैसे यूज़ करना आपके पार्टिसिपल में उनको भी बता देंगे। I would rather die than beg, मुझे किसी से कुछ मांगने की जगह क्या बेटर लगता है, मैं मरना ज़्यादा पसंद करूँगा, किससे, किसी से कुछ मांगने से अच्छा है कि मैं मर जाऊँ, तो उसके लिए यूज़ होता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, चॉइस हो जाएगी आपकी। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, वुड यू ग्रांट मी, जब आप क्या कर रहे हो, किसी से लीव के लिए बात कर रहे हो, यहाँ पे लिखा ना leave for two days please, किसी से आप पोलाइट तरीके से रिक्वेस्ट कर रहे हो, ये किसमें आपका इंटेरोगेटिव फॉर्म में है बट पोलाइट वे में आप रिक्वेस्ट कर रहे हो। Would you grant me leave for two days, अगर आप अपने प्रिंसिपल से या टीचर से लीव के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो तो क्या बोलते हो आप, मुझे लीव दो देंगे क्या, तो रिक्वेस्ट करते हो ना आप, ऐसे तो नहीं जाके गुस्से नहीं मुझे दो दिन की लीव दोगे क्या, नहीं, प्यार से बोलते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं पोलाइट फॉर्म में।
अच्छा आप सभी ने मैच देखा था, कौन जीता था ये बताइए, और किस आपका फेवरेट में कौन सा सीन था, उसका मोमेंट कौन सा सीन था वो भी बताइएगा, क्योंकि मैच ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आप लोगों को लगता है। तो मैच को आप आज के सेंटेंस में यूज़ करके बताइए। एक सेंटेंस लीजिए वुड का और उसको मैच के फॉर्म में चेक करके मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। पोलाइट फॉर्म हो गया आपका। नेक्स्ट हो जाएगा sentence if you had reached, अगर तुम वहाँ पर टाइम से पहुँच जाते, पॉसिबिलिटी की बात हुई है पास्ट में, अगर वहाँ तुम टाइम से पहुँच जाते you would have met them, तुम उनसे मिल लेते। यहाँ पे क्या हुआ, आपसे बात बताई गई है कि अगर तुम टाइम पे पहुँचते, बट पहुँचे नहीं ना, तो वहाँ क्या हो जाएगा, तुम उनसे मिल सकते थे। He would be waiting for you, वो तुम्हारा वेट कर रहा होगा, हो सकता है कर रहा हो, हो सकता ना कर रहा हो। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, he would be waiting for you. Next है they would have reach the office, हो सकता है वो शायद ऑफिस पहुँच गए होंगे। पॉसिबिलिटी की जहाँ पे चीज़ें आ रही है वहाँ पे हम वुड का यूज़ करेंगे। तो देखते हैं नेक्स्ट सेंटेंस, use to, तो यूज टू और आपका वुड दोनों ही पास्ट एक्टिविटी को शो करता है। तुम डिसाइड कैसे करेंगे कि कब यूज टू को यूज़ करना है कब वुड को? तो सबसे पहले है यूज टू ऐसी एक्टिविटी जो हम पहले करते थे और अभी वो नहीं करते, स्टॉप कर दिया। ऐसी हैबिट, ऐसा पास्ट एक्टिविटी या ऐसी पास्ट हैबिट जो हमने अब करना बंद कर दिया है, उसमें हम यूज टू का, जैसे कि मैं टीचर हुआ करता था, मैं डॉक्टर हुआ करता था, but now I am a teacher, इस टाइप का। और वुड में क्या है, आपकी ऐसी पास्ट एक्टिविटी जो आप अभी भी स्टिल कंटिन्यू कर रहे हो, और ये दोनों इंटरचेंज हो सकते हैं। इसमें बहुत स्लाइट सा फर्क है इसी बात का कि इसमें एक्टिविटी आपको कंटिन्यू करनी है। जैसे आपको कॉम्पोजिशन क्लोज टेस्ट मिलता है तो क्लोज टेस्ट में आपको यूज टू और वुड दोनों का ऑप्शन होगा, तो आप किससे आप अपने सेंटेंस को पूरा पैराग्राफ पढ़ोगे उससे आप करोगे कि यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका यूज टू में वहाँ पे एक्टिविटी कंटिन्यू हो रही है कि नहीं। और इसको लेके एक बार डिफरेंस वाली क्लास भी मैं कर दूंगी, तो सो that आपका ये जो भी आपको इसमें डाउट होगा वो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। पास्ट हैबिट, रूटीन एक्टिविटी, जो आपकी रूटीन की एक्टिविटी थी पास्ट की, मैं ऐसा काम करता था, और स्टेट ऑफ बीइंग। अच्छा, यूज टू जो है आपका, को समझ लेते हैं एक बार क्लियर तरीके से। जैसे यूज टू है आपका, यूज टू आपका सेमी Modals कहलाता है। क्या कहलाता है? सेमी Modals। तो इसको कैसे देखते हैं, ये कई बार आपका मेन वर्ब की तरह यूज़ होता है और कई बार आपका ये Modals की तरह यूज़ होता है। जैसे I use to be a doctor, क्या हो जाएगा? मैं एक डॉक्टर हुआ करती थी but now I am a teacher. अब मैं क्या हूँ? एक टीचर हूँ। यहाँ क्या हो जाएगा? ये आपकी पास्ट एक्टिविटी को बता रहा है। वी यूज़ मोबाइल फ़ोन्स, मैं शॉर्ट में लिख रही हूँ, we use mobile phone to work actively. हमें एक्टिव तरीके से अपने चीज़ों को करने के लिए हम मोबाइल फ़ोन का यूज़ करते हैं। बट अगर हम कैसे डिसाइड करेंगे कि ये मेन वर्ब है या फिर आपका ऑक्सिलरी मॉडल वर्ब है, तो कैसे डिसाइड करोगे? सबसे पहले जैसे कि आपको यहाँ पे क्या है, ये स्टेट की बात हो रही है। अगर स्टेट की बात हो रही है कि मैं ऐसा था, मैं वैसा था, तो वहाँ पे आपका यूज टू क्या हो जाएगा, एज अ मॉडल हो जाएगा। और यहाँ पे क्या है, आपको जब एज अ मेन वर्ब देंगे तो टू के साथ वर्क होगा, टू और वर्ब आ जाएगा, यूज़ के साथ आपका वर्ब नहीं आएगा। हम यूज़ टू भी करेंगे अगर हम मोबाइल यूज़ किया करते थे तो भी आएगा, लेकिन यूज़ के साथ हम टू का यूज़ नहीं करेंगे। दूसरा सेंटेंस इसमें देख सकते हैं, जैसे आई आई इज नहीं, I am use sentence. अभी चलिए हमको समझ में नहीं आ रहा, अभी हम सेंटेंस करते हैं उसके हिसाब से आपको सेंटेंस कर देंगे। अभी मेरे माइंड से उतर गया वो सेंटेंस, तो चलिए हम सेंटेंस देखते हैं। अभी हमने क्या बात की थी, यूज़ टू की। यूज़ टू ऐसी एक्टिविटी होती है जो आपके पास्ट फॉर्म को, आपकी हैबिट को बताती है जो अभी कंटिन्यू नहीं है। जैसे कि स्टेट ऑफ बीइंग, अगर आपकी बात हो रही है कि मैं पहले ऐसा करता था, अब नहीं करता हूँ, पहले मैं वहाँ रहता था, पहले वहाँ जाता था, अब जो चीज़ें कंटिन्यू नहीं हो रही है, या पहले मैं वो चीज़ था, कर, था और अब नहीं हूँ, word true but are no longer true, लेकिन अब वो चीज़ें ट्रू नहीं है। सेंटेंस देखते हैं, I use to live in New York, पहले मैं कहाँ रहता था, न्यूयॉर्क में रहता था। I use to live in New York मतलब मैं न्यूयॉर्क में रहा करता था, अभी मैं वहाँ से शिफ्ट हो गया हूँ, मे बी वो कैलिफोर्निया शिफ्ट हो गया, कहीं और शिफ्ट हो गया, तो ये पास्ट एक्टिविटी हो गई, ज़रूरी नहीं वो वहाँ पर अब रहता हो। Next sentence, I use to jogging, मैं क्या करता हूँ, जॉगिंग करता था every morning before I started my new job. मैं अपनी, देखो यहाँ पे क्लियर हो गया ना कि मैं अपनी नई जॉब स्टार्ट करने से पहले मैं क्या करता था, मैं जॉगिंग करता था, अब नहीं कर रहा हूँ। यहाँ पे एक्टिविटी उसकी स्टॉप हो गई, अब ये क्या हो गई, अब यूज़ में नहीं है, नो लॉन्गर इन यूज़।
अब जो है वो ये काम नहीं कर रहा है, मे बी वो फ्यूचर में करेगा नहीं करेगा डजेंट मैटर, लेकिन अभी वो उसकी एक्टिविटी स्टॉप हो गई है। आई यूज टू जॉगिंग, मैं जॉगिंग करता था, कब? Before I started my new job. और अगर आपको ऑप्शन में यूज्ड और वुड में एक दिया होगा तो आप उस तरह से क्लियर हो जाओगे, बट यूज्ड और वुड के यूज़ में हम एक बार सेंटेंस करेंगे तो आपको ज़्यादा बेटर क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, ही यूज टू स्मोक, वो स्मोक करता था, आगे कैसे पता चलेगा ये अभी कर रहा है कि नहीं, तो आगे सेंटेंस देखते हैं, but he quit five years ago, लेकिन अभी उसने क्या किया, क्विट कर दिया, स्मोकिंग को क्विट कर दिया। तो ये उसकी पास्ट एक्टिविटी थी, पास्ट में उसकी हैबिट थी, लेकिन अभी उसने पाँच साल से क्या है इसको क्विट कर दिया। तो यहाँ पे क्या यूज़ होगा, यूज टू होगा, यहाँ पे वुड का यूज़ नहीं करेंगे। नेक्स्ट, द ओल्ड लाइब्रेरी, जो पहले कभी ओल्ड लाइब्रेरी थी, to be a use to be a bank many years ago, जो अभी एक ओल्ड लाइब्रेरी आपको दिख रही हो, बहुत सालों पहले क्या हुआ करती थी, बैंक हुआ करती थी, बट अब क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर भी इसकी पास्ट एक्टिविटी के बारे में बात कर रहे हैं। नेक्स्ट, मस्ट, मस्ट है आपका, शुड है, दोनों ही सेम चीज़ है, बट शुड में आपको कोई भी कंपल्शन नहीं होता, आपको पानी पीना चाहिए दैट इज़ शुड, और आपको पानी ही पीना चाहिए दैट इज़ मस्ट. जहाँ पे आप पे कंपल्शन हो जाए, जहाँ पे आप पे ऑब्लिगेशन बहुत ज़्यादा कंपल्शन की तरह हो जाए, वहाँ पे आप मस्ट का यूज़ करते हो। देखते हैं सेंटेंस, ऑब्लिगेशंस, पहला ही सेंटेंस, ड्यूटी, ड्यूटी वो नहीं है आपकी जॉब वाली नहीं, आपका जो कर्तव्य है, जो आपके राइट्स हैं उनको बोलते हैं ड्यूटी। सर्टेनिटी, किसी चीज़ की निश्चित होना, नेसेसिटी ज़रूरत होना, पॉसिबिलिटी, कंपल्शन, स्ट्रॉन्ग ऑर्डर कि आपको यहाँ से जाना ही चाहिए, तो यू मस्ट लीव नाउ, आपको एनी हाउ जाना है। स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन, जहाँ पे भी स्ट्रॉन्ग वाला आपको फील आता है कि 99% ये चीज़ें होंगी ही, वहाँ पे क्या हो जाएगा आपका मस्ट। सेंटेंस देखते तो ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। You must wear a seat belt in the car, आपको पता है कि आपको कार ड्राइव करते टाइम सीट बेल्ट यूज़ करनी चाहिए, क्यों करनी चाहिए, चालान हो जाएगा इसलिए नहीं, आपकी सेफ्टी के लिए होता है। अगर आप चालान की तरह देखोगे तो आपके लिए दिक्कत है, बट आप अपनी सेफ्टी के लिए देखो कि आप जैसे ही अचानक से ब्रेकर आता है या अचानक से कोई गाड़ी आ जाती है तो आपका एक्सीडेंट होने से बेटर है कि आप सीट बेल्ट पहनो। तो क्या हो जाएगा, you must wear a seat belt, आपको सीट बेल्ट एनी हाउ पहननी ही चाहिए। तो ही चाहिए मीन्स मस्ट। शुड भी यहाँ पे सही था, बट यहाँ पे आपको कंपल्शन लगा दिया गया कि आपको ये काम करना ही चाहिए। We must finish this project by Friday. Suppose आप किसी एमएनसी वगैरह में जॉब कर रहे हैं, आपको कोई भी वर्क दिया जाता है, किसी प्रोजेक्ट पे आप काम कर रहे हो, और आपसे कह दिया जाए हमारे पास फ्राइडे तक की डेडलाइन है, तो एनी आपको नहीं, आपके पास बोल दिया जाता है थर्सडे तक करना है, बट आप नहीं कर पाते हो, तो आपसे बोला जाता है आपको एनी हाउ फ्राइडे तक दे देना ही है। तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, we must finish this work, हम इस वर्क को कब तक फिनिश कर लेंगे, एनी हाउ फ्राइडे तक हमें फिनिश कर लेना चाहिए, तो कर लेना ही चाहिए मीन्स मस्ट हो जाएगा। Next, you must see the movie, it's really good, तुमको ये मूवी एनी हाउ देखनी ही चाहिए क्योंकि ये क्या बहुत अच्छी है। जैसे अगर हम बात करें दृश्यम टू की, तो कई लोग बोलते हैं दृश्यम टू आपको देखनी चाहिए, पंचायत देखनी चाहिए, ये काफ़ी अच्छी मूवी या वेब सीरीज़ है। तो आप पे अगर ऑब्लिगेशन मस्ट में जा रहे हैं, कंपल्शन में जा रहे हैं, तो वहाँ क्या हो जाएगा आपका, किस चीज़ की बात हो जाएगी आप पर, कंपल्शन मीन्स आप पे वो चीज़ कोई जोर देकर अगर कह रहा है तो वहाँ पे आप किसका यूज़ करोगे, मस्ट का करोगे। तुम्हें बड़ों की बात माननी चाहिए, you should obey your elders, तुम्हें बड़ों की बात माननी ही चाहिए। अब आप पूछोगे हम सेंटेंस में कैसे क्लियर करें, यहाँ पे ही है कि नहीं, वो सेंटेंस एक बार हम सारे सेंटेंस मर्ज करके करेंगे, मिक्स वाले सेंटेंस, तो आपको ज़्यादा बेटर क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इसीलिए इस वीडियो को फुल देखें, स्किप मत करें और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें, सो that आपका भी क्लास का थोड़ा सा फ़ायदा हो, चीज़ें आपको समझ में आए और नोट्स बनाते चलें साथ में, क्योंकि रिटर्न फॉर्म में जो चीज़ें आपके पास होती हैं वो बेटर तरीके से आपको याद रहती हैं। You must not smoke in this area, जैसे आप किसी पब्लिक एरिया में जा रहे हो जहाँ पे बहुत सारी पब्लिक है, बच्चे हैं, सपोज यहाँ पे अगर ये जो एरिया है वो हॉस्पिटल है, कोई हॉस्पिटल है, तो वहाँ पे आपके लिए स्मोकिंग क्या हो जाएगी, प्रॉपर बैन हो जाती है। जो स्मोकिंग कर रहा है उनके लिए क्या लिख जाता है, smoking is prohibited in this area. Smoking के लिए ऐसे बना रहता है ना, मार्क्स बने रहते हैं कि आपको वहाँ पे स्मोकिंग नहीं करनी है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, मस्ट हो जाएगा। अगर आपने स्मोकिंग की तो आपको फ़ाइन देना पड़ेगा, तो वहाँ क्या हो जाएगा, आपको नहीं करनी चाहिए। सिंपल सा सजेशन दिया जा रहा है या ऑब्लिगेशन हो गया आपके लिए, ऑब्लिगेशन हो गया ना, यहाँ पे आपको स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए, और वो भी स्मोकिंग आपको कहीं भी नहीं करनी चाहिए। ये आपके लंग्स के लिए बहुत ख़तरनाक है, स्पेशली आपके लंग्स के लिए, आपकी फैमिली के लिए, आपके रेपुटेशन के लिए, सबके लिए अच्छी चीज़ नहीं है, ठीक है। Next sentence, ought to. Ought to means होता है चाहिए और शुड मतलब भी चाहिए। दोनों में डिफरेंस क्या है? अगर हम फॉर्मल वे में बात करें, ये तो डेली के अगर कन्वर्सेशन उसमें जो चाहिए होता वो होता है शुड। अगर फॉर्मल वे में बात करते हैं तो आप ऑट का यूज़ करते हो। ये आपका थोड़ा स्ट्रॉन्गर वे में होता है, स्ट्रॉन्गर रिकमेंडेशन होती है कि आपको ये काम करना चाहिए। जैसे मोरल ऑब्लिगेशन, अगर मोस्टली आपको नैतिक चीज़ें सिखाई जाती हैं, जिसको मोरल मीन्स नैतिक, आपको आ, कोई भी चीज़ ऐसी सिखाई जाती है कि आपको खाना खाना चाहिए, ग्रीन वेजीज खानी चाहिए, दूध पीना चाहिए, पढ़ाई करनी चाहिए, एक्सरसाइज, ये सब कुछ ऐसी चीज़ें सिखाई जाएँ जो आपको मोरली कुछ सीख सकते हो, तो उसमें क्या हो जाएगा आपका ऑट पॉसिबिलिटी।
रिकमेंडेशन, ड्यूटी, एडवाइस, सलाह देना बट फॉर्मल वे में, नेसेसिटी की बात होती है। नेक्स्ट हो जाएगा प्रोबेबिलिटी, किसी चीज़ के होने के चांसेस के लिए। सेंटेंस देखते हैं, you ought to apologise for what you said. अगर आपने घर पे कुछ भी गलती कर दी, मम्मी बोलती जाओ भैया को सॉरी बोल के आओ, तो आप क्या बोलते हो? मैं क्यों बोलूँगा सॉरी, मैंने कुछ गलत तो नहीं किया, वो बड़े हो रहे हैं, उन्होंने मुझे डांटा, आप ऐसा बोल दोगे। बट अगर आप कहीं प्रोफेशनली जॉब कर रहे हो, स्कूल में हो, आपको एनी हाउ वो चीज़ें बोलनी पड़ती है ना, तो वहाँ पे इस तरह की चीज़ों में आप ऑट टू को यूज़ करते हो। तो यहाँ पे हम कैसे डिसाइड करेंगे कि शुड है कि ऑट टू है, है ना। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, आपको अपनी गलती की माफ़ी मांगनी चाहिए। घर वाले से बोलेंगे, घर वालों की आप सुनोगे? नहीं सुनोगे ना। यहाँ पे आपको ऑफिस या स्कूल में सुनना पड़ता है ना, तो आप अप, एक आपको प्रॉपर अपॉलजी लेटर लिखना पड़ता है, एक सम टाइम होता है, तो वो हो जाएगा आपका फॉर्मल वे में। आप सेंटेंस को पढ़ के समझ सकते हो कि फॉर्मल है कि नहीं। अच्छा देखते हैं next, she to be here by now, उसको इस टाइम यहाँ पर होना चाहिए था। कई बार देखते हैं ना वो कहाँ पर है, जैसे कई बार होता है कि कोई टीचर है या कोई वर्कर है, ऑफिस में जॉब कर रहा है, तो कहेंगे वो वहाँ कहाँ है, वो कैफेटेरिया में कैसे चला गया, उसको तो यहाँ पर होना चाहिए। तो उस टाइप की चीज़ों में क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम शुड का यूज़ नहीं करेंगे। वैसे शुड का यूज़ और ऑट टू इंटरचेंजेबल है, बट यहाँ पे क्या है, एक फॉर्मल तरीका है, दूसरा स्ट्रॉन्गर है और बहुत नुएंसेस से हैं, बहुत हल्की फुल्की बारीकियां हैं, दोनों में डिफरेंस है। बट अब अगर शुड और आपका ऑट टू दोनों एक साथ दिया है तो आप क्या देखोगे कौन सा चीज़ आपका फॉर्मल में है। जैसे आपसे बोले आपको पानी पीना चाहिए, जाओ सुबह उठ जाओ, बच्चों को अगर आपको सिखा रहे हो इनफॉर्मल वे में, तब आप शुड का यूज़ करोगे। और इस पर भी मैं एक बार कंफ्यूजन में एक एरर वाला बना दूंगी, शुड और ऑट के साथ, वुड और यूज टू के साथ, तो आपका क्लियर हो जाएगा डाउट। नेक्स्ट है आपका they ought to finish the project before the deadline, उनको अपना प्रोजेक्ट फिनिश कर लेना चाहिए डेडलाइन से पहले। तो यहाँ पे क्या है, किसी फॉर्मल चीज़ों की बात हो रही है। नेक्स्ट है you ought to eat more vegetables for better health, आपको क्या खाना चाहिए, मोर वेजिटेबल खानी चाहिए, किस लिए? अगर आपकी है, आप चाहते हो आपकी हेल्थ अच्छी हो तो आपको फॉर्मल ही सिखाया जा रहा ना, घर वाले तो ऐसे बोलेंगे नहीं, घर वाले तो सीधे खिला देंगे, नहीं खाओगे तो जाके स्प्रिंग रोल खा लोगे, तो इस तरह का नहीं करना आपको, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, you ought to eat more vegetables for better health, आपको अच्छी हेल्थ के लिए क्या करना चाहिए, वहाँ पर ये यूज़ करना चाहिए। नेक्स्ट है we ought to help those in need, हमको क्या करना है, वी ऑट टू, यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑट टू मीन्स शुड का ही स्ट्रॉन्गर फॉर्म क्या हो जाएगा? शुड का स्ट्रॉन्गर फॉर्म हो जाएगा। We ought to need help those in need, हमें उनकी हेल्प करनी चाहिए जो किसमें है, ज़रूरतमंद है, उनकी हेल्प करनी चाहिए। ये आपको घर वाले सिखाते हैं ना फॉर्मल वे में। अगर आपके घर वाले परेशान हैं, मम्मी बोले मुझे प्यास लगी पानी दे दो, पानी पीना चाहिए मुझे, तो आप नहीं दोगे। लेकिन यहाँ पे आपको मोरली चीज़ों को सिखाया जा रहा है, आप पे बाहर वालों को आप सिखाते हो ना कि हमें ये काम करना चाहिए, खुद तो करते नहीं हो, तो उस तरह से फॉर्मल हो जाता है। Next, he ought to study harder if he wants to pass the exam. उसको क्या करना चाहिए? He ought to study harder, उसको कठिन पढ़ाई और ज़्यादा हार्ड वर्क करना चाहिए अपने स्टडी में। If he wants to pass the exam, अगर उसको क्या है एग्ज़ाम में पास होना है तो अच्छे से पढ़ाई करनी चाहिए। कई बार होता है ना कि पीटीएम होती है, स्टूडेंट के पेरेंट्स बोलते हैं कि इसके तो मार्क्स बहुत कम है, सपोज किसी के thirty six out of fifty आ रहे हैं, तो क्या बोलेंगे उसके लिए? उसको पढ़ाई में और ज़्यादा अच्छे से मार्क्स, अच्छी पढ़ाई करनी चाहिए, हार्डवर्क करना चाहिए, so that he can pass the exam, वो अपना एग्ज़ाम पास कर सके। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑट टू, आपको फॉर्मल चीज़ों का बताया जा रहा है। नेक्स्ट है the bus ought to arrive at the station around noon, means जो बस है वो कहाँ पर आ जाएगी, आ जानी चाहिए, कहाँ पर आ जानी चाहिए? बस स्टैंड पर आ जानी चाहिए रात के टाइम पर। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर भी आपको, जैसे आप लोग कई बार जाते हो ना इंक्वायरी सेंटर पे कि बस कब तक आ जाएगी, तो आपको बताया जाता है कि रात के समय तक बस आ जाएगी। तो यहाँ पे क्या हो रहा है आपका, सिर्फ वो चीज़ें शुड आपको माइल्ड एडवाइस दी जाती है, बहुत माइल्ड सी एडवाइस होती है, उसको बोलते हैं शुड, जिसको आप लोग कभी भी मानते नहीं हो। जैसे आपको पढ़ाई करनी चाहिए, आपको इस चैनल को शेयर करना चाहिए, सब्सक्राइब करना चाहिए, आप कोई भी चीज़ नहीं मानते हो। वीडियो को फुल तक देखिए जिससे कि आप कुछ सीख सकें और अपनी डेली लाइफ, अपने कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम, हर जगह आप यूज़ कर सकते हैं। english ही एक ऐसा सब्जेक्ट है जो एक लैंग्वेज भी है और आपका एक सब्जेक्ट भी है, तो इसको आपको दोनों तरीके से यूज़ करना है। क्योंकि अगर आपको englishspeaking क्लास करने जाते हो ना, तो आपको स्पीकिंग में दो चार सेंटेंस तो सिखा दिए जाते हैं, लेकिन मेन क्या होता है, आपको englishspeaking भी अगर करनी है तो आप खुद कर सकते हो। बस आपकी दो चीज़ें स्ट्रॉन्ग हो, आप खुद कर लोगे। पहला है आपको ग्रामर की बहुत अच्छे से नॉलेज हो, दूसरा आपके पास वोकैब्स हो, और वोकैब भी ऐसी नहीं कि बहुत ज़्यादा ट्रेंडी, बहुत ज़्यादा टफ वर्ड हो। आप अपनी डेली लाइफ में तो ऐसा कोई वर्ड नहीं यूज़ करोगे जो आपको नहीं आता है। आप जैसे आप किसी से बोलोगे तुम्हें सुबह पानी पीना चाहिए, तो आप क्या बोलोगे? You should drink water. तो आपको ग्रामर की नॉलेज थी, पानी को english में क्या बोलते हैं, पीने को क्या बोलते हैं, वोकैब की नॉलेज थी, हो गई आपकी स्पीकिंग। आप जो भी डेली लाइफ में बोल रहे हो, आप इन्हीं सेंटेंस को, इन्हीं वर्ड्स को यूज़ करके बोलते हो, तो स्पीकिंग के लिए आपको अलग से क्लास करने की नीड नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं सेंटेंस आपका नीड। अच्छा, नीड जो है आपका और डेयर, ये एज अ वर्ब भी काम करता है मेन वर्ब जिसको बोल सकते हैं, और एज अ मॉडल भी काम करता है। तो हम ये कैसे डिसाइड करेंगे कि ये मॉडल है या फिर आपका मेन वर्ब है? तो मॉडल अगर जब ये होगा तो ये हमेशा नेगेटिव फॉर्म में होगा या इंटेरोगेटिव फॉर्म में होगा। किसमें होगा? अगर मॉडल होगा तो नेगेटिव मॉडल आपका होगा तो नेगेटिव या फिर इंट्रोगेटिव फॉर्म में होगा। और जब आपका मेन वर्ब होगा ये पॉजिटिव भी होगा। और दूसरा, अगर मेन वर्ब आपकी है तो मेन वर्ब का आप क्या कर सकते हो? नीड की सेकेंड फॉर्म क्या हो जाएगी? नीडेड। ये कैसे पहचाना आपने? ये क्या हो जाएगी आपकी मेन वर्ब। और आप मॉडल का कभी भी फर्स्ट सेकेंड फॉर्म नहीं बना सकते। विल का विल्ड, शैल का शैल्ड या नीड का नीडेड नहीं होगा, तो ये हो जाएगा। और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप नेगेटिव और क्वेश्चन मार्क होंगे। चलिए सेंटेंस देखते हैं। Expressing necessity, expressing a lack of something required, obligation, requirement और ड्यूटी, ये जो है आपके एज अ मॉडल की बात हो रही है नीड के। तो इसके सेंटेंस देखते हैं फिर समझते हैं। I need not finish this support by tomorrow. यहाँ पे आप क्या है फिनिश, मेन वर्ब आपकी क्या हो गई फिनिश। मुझे इस नीड की हिंदी क्या होती है? नीड मीन्स ज़रूरत। तो मुझे इस प्रोजेक्ट को संडे तक या टुमारो तक करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ क्या हो जाएगा आपका, आपको ये काम करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट है he need not talk to her, उसको उससे बात करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। Need she do it again, क्या उसको ये काम दोबारा करने की ज़रूरत है? नहीं। तो क्या हो जाएगा आपका, नीड हो जाएगा। You need not to worry, तुमको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे आपका मेन वर्ब क्या हो जाता है, आपका मेन वर्ब नीड ना हो के क्या हो जाएगा आपका वरी, इसमें डू, इसमें टॉक और इसमें फिनिश हो जाएगा। सेंटेंस देखते हैं आपका इसका एज अ मेन वर्ब कैसे पहचानेंगे ये मेन वर्ब है कि नहीं। जैसे पहला सेंटेंस है the car needs maintenance, car को किसकी ज़रूरत है, मेंटेनेंस की। एस देखा आपने तो आप पहचान लोगे क्या हो जाएगा, मेन वर्ब। दूसरा है you need not to worry, you need to worry. अभी हमने पढ़ा कि नेगेटिव है या इंट्रोगेटिव है तो किसमें हो जाएगा, एज अ मॉडल है। और अगर पॉजिटिव है तो आप, अगर बाकी दोनों में से कुछ नहीं है तो पॉजिटिव हुआ तो ये किसमें हो जाएगा, तुमको परेशान होने की ज़रूरत है, तुम्हारे मार्क्स ख़राब हो रहे हैं, तुम्हारा सिलेक्शन नहीं हो रहा है, तो तुमको परेशान होने की ज़रूरत है, तो क्या हो जाएगा, मेन वर्ब हो जाएगा। You need to say something, तुमको कुछ कहने की ज़रूरत है। She needs to visit her grandmother regularly, उसको अपनी ग्रैंड मदर के पास रेगुलरली जाने की ज़रूरत है। तो बेसिकली क्या होता है आपका नीड जो है आपका मेन वर्ब की तरह अगर काम नहीं कर रहा है तो वो आपका क्या हो जाएगा, मॉडल हो जाएगा। नेक्स्ट डेयर, डेयर मीन्स क्या होता है, साहस। तुम्हारी साहस कैसे हुई मुझसे ऐसे बात करने की, तुम्हारी साहस कैसे हुई, बोलते हैं ना how dare you touch my book, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी बुक को टच करने की। डेयर ही कम अगेन, क्या वो दोबारा आने का साहस कर पाएगा। जैसे आपने कई बार किसी बच्चे को डांट देते हो कि आप यहाँ से जाओ, get out from there here, तो आप वहाँ बोलते हो ना क्या वो दोबारा आने का साहस करेगा, दोबारा ऐसा काम करने का साहस करेगा, तो क्या हो जाएगा, dare he come again, question mark, interrogative, modal. I dare not to go, not देखते ही आप क्या समझ गए, नॉट देखते ही आपको क्या समझ में आ रहा है कि यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये मॉडल हो जाएगा, मुझे वहाँ जाने की हिम्मत नहीं है, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका एज अ मॉडल हो जाएगा। How dare you speak to me like that, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कि तुम मुझसे ऐसे बात करो, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, तो आपने क्या किया, क्वेश्चन पूछा ना, तो क्वेश्चन पूछने के फॉर्म में क्या हो जाएगा आपका, क्वेश्चन पूछने के फॉर्म में क्या हो जाएगा आपका, मॉडल हो जाएगा। नेक्स्ट क्लास में हम एक बार रिवीजन कर लेंगे अपनी प्रीवियस क्लास का। दूसरा हम सेंटेंस की एरर जो है आपके कंफ्यूजन बेस पे जो आपको डाउट्स होंगे कि कहाँ पर हम वुड यूज़ करेंगे, यूज़ टू, शुड और आपका शुड है और टू है, इनको कैसे यूज़ करेंगे। तब तक के लिए आज की क्लास को हम यहीं स्टॉप करते हैं। Thank you class, thank you for watching this video. I hope you like this video. If you like this video do not forget to share, subscribe this video. Thank you class, thank you so much.